नमस्कार बच्चों, स्वस्थ रहो, पढ़ाई जारी रहे। बच्चों, पिछले अध्ययन में हम लोग CHIEF KI DAVAT भाग एक में श्यामनाथ पहले से ही कैसे कठोर और निस्वार्थ इंसान थे वो देख चुके थे। एक निस्वार्थी इंसान होकर अपने तरक्की के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है और माँ को ही अपनी तरक्की के वास्ते बाधा समझकर कई छिपाने का सोच विचार करते हैं। तो बच्चों, आज के संदर्भ में श्यामनाथ अपनी माँ को इतना सब कुछ समझाया था, सिखा चुका था कि कैसे उठना है, कैसे बैठना है, कैसे उसे गुसलखाने की तरफ जाना है, कैसे कई विचारों को उन्होंने समझाया था। फिर भी माँ अपनी ही यानी अपनी कराटे लेने की जो बुरी आदत के कारण वो कैसी व्यवहार कर सकती है, उससे बेटा टिटक जाने का कारण एक तरफ देखते हैं तो दूसरी तरफ माँ की मनोदशा। पिछले कक्षा में भी मैं बता चुकी थी कि माँ बेटे की शुभकामनाएं हमेशा चाहती है, तो इसलिए जैसे ही सुबह से CHIEF KI DAVAT होने के कारण कितने कितने तैयारियां होते थे, उन तैयारियों को देखकर माँ ये काम सुबीते से चला जाए, मेरे बेटे के लिए तरक्की हो जाए, ऐसी शुभकामनाएं मन ही मन करती थी। तो ऐसी माँ को बाधा समझकर बाहर यानी कहीं भेजने का या कहीं छुपाने का कई सोच विचार श्यामनाथ करते हैं। तो श्यामनाथ और पत्नी के कारण आज CHIEF आने के कारण घर में ऐसी स्थिति होने के कारण माँ की मनोदशा कैसी है, आज के संदर्भ में हम लोग पिछले अध्ययन में भी कई विचार माँ की मनोदशा पर हम लोग प्रकाश डाल चुके थे। आज के संदर्भ में भी हम लोग उनके विचारों को आगे आगे बढ़ाएंगे। तो बच्चों, पेज नंबर 53 में देखेंगे, श्यामनाथ घर पर अब तक 5 बजे तक कितना सब कुछ कर चुका है, फिर भी उनके तरतीब होने की आदत यानी हर काम में वे तरतीब चाहने के कारण अब भी कुछ काम जो छूटे गए हैं उसे भी समाप्त कर और अंत में माँ को सिर से पाँव तक दिखता है, यानी कपड़े पहनकर उससे आकर दिखाने के लिए कहता है। तो चूड़ियाँ हुड़ियाँ है तो उसे पहनने के लिए कहता है। तो ये सब क्यों कह रहा है? ताकि माँ के वास्ते उसे लज्जित ना होना पड़े, यानी CHIEF के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े। तो ये सब इतना कर रहा है, फिर भी उससे ऐसा माँ की एक ही स्थिति जो गहरी नींद में खराटे लेने के वास्ते बुरी आदत के कारण माँ की स्थिति कैसी होती है, उससे बेटा क्यों टिटक जाता है वो देखेंगे। तो पेज नंबर 53, कपड़े कौन से पहनोगी माँ? जो है वही पहनूंगी बेटा, जो कहो पहन लो। तो कपड़े पहनने के लिए कहा रहा है और माँ बता रही है कि जो है मैं वो पहन लूंगा बेटा, पहन लूंगी बेटा। मिस्टर श्यामनाथ सिगरेट मुंह में रखे फिर हथकुली आंखों से माँ की ओर देखने लगे और माँ के कपड़ों की सोचने लगे। तो माँ जो कपड़े पहन चुकी थी वो इतना खराब था कि वो उसे बदलना चाहिए। श्यामनाथ हर बात में तरतीब चाहने वाले थे, इसलिए घर का संचालक होने के कारण कुंडिया कमरों में यानी घर का सजावट में भी वो इतना जानकारी रखता था, इतना सावधानी रखता था कि कुंडियां कमरों में कहाँ लगाई जाए, बिस्तर कहाँ पर बिछे, किस रंग के पर्दे लगाए जाए, श्रीमती कौन सी साड़ी पहने, मेज किस साइज की हो। तो इतना सब यानी घर का संचालक होने के नाते इतना सावधानी रखता था, कहाँ कहाँ कौन कौन सी चीज कैसी होनी चाहिए, कहाँ रखना चाहिए, सब उन्हें पता था। जैसे ही तरतीब चाहने वाले श्यामनाथ हर चीज में कोई भी अधूरा नहीं चाहता था। श्यामनाथ को चिंता थी कि अगर CHIEF का साक्षात माँ से हो गया, यानी CHIEF माँ के सामने दर्शन दिए तो क्या होगा, तो कहीं लज्जित ना होना पड़े, मुझे उसके सामने शर्मिंदा ना होने पड़े ना। माँ को सिर से पांव तक देखते हुए बोले, तुम सफेद कमीज सफेद सलवार पहन लो माँ, पहन के आओ तो जरा देखूं। तो माँ को ये एक बार फिर सिर से पांव तक देखता है और माँ को समझा देता है, माँ तुम सफेद सलवार कमीज पहन के आना। तो इस तरह माँ को समझा देता है। माँ धीरे से उठती है और अपनी कोठरी में जाकर कपड़े बद-, बदल कर आती है।
यह माँ का जमेला ही रहेगा। उन्होंने फिर अंग्रेजी में अपनी स्त्री से कहा, कोई ढंग की बात तो बात हो तो भी कोई कहे, अगर कहीं कोई उल्टी सीधी बात हो गई, CHIEF को बुरा लगा तो सारा मजा जाता रहेगा। कह रहा है अगर इतना सब सुबह से शाम तक हम लोग परिश्रम लगा के इतना काम किए हैं, इसमें थोड़ा भी उल्टा सीधा हो जाए तो CHIEF को हम लोग संतुष्ट नहीं कर पाए। CHIEF संतुष्ट नहीं होंगे तो इसका मतलब तरक्की भी नहीं मिलेगा। तो इसलिए हाँ, अब जो भी काम कर चुके हैं वो सारा मजा जाता रहेगा, इस तरह बता रहा है। माँ सफेद कमीज और सफेद सलवार पहनकर बाहर निकलती है। छोटा सा कद है उनका, सफेद कपड़ों में लिपटा हुआ है, छोटा सा सूखा हुआ शरीर है, धुंधली आंखें हैं, केवल सिर के आधे जुड़े हुए बाल पल्ले की ओट में छिप गए थे। पहले से कुछ ही कम कुरूप दिख रही थी। तो माँ कुरूप ही थी, लेकिन अब सलवार कमीज, सफेद सलवार कमीज पहनने के कारण थोड़ा कम कुरूप दिख रही थी। चलो ठीक है, कोई चूड़ियां वूड़ियां हो पहन लो माँ। तो माँ तुरंत बताती है, जो चूड़ियां वूड़ियां पहनने के लिए बेटा कहा जाता है, तब चूड़ियां वूड़ियां कहाँ है बेटा, तुम्हारे पढ़ाई में सब बिक गए। यह वाक्य श्यामनाथ सुनते ही तिनक कर बोलता है, यह कौन सा राग छेड़ा है माँ, सीधा कह दो, नहीं है जेवर, बस इससे पढ़ाई वढ़ाई का क्या ताल्लुक है। हाँ सीधा कहना, जेवर नहीं है, बस हो जाता है। तो पढ़ाई वढ़ाई में बिक गए ऐसा क्यों कहती हो माँ? जो जेवर बिका तो कुछ बनकर तो आया हूँ, निरा लंडूर तो नहीं लौटा आया। तो अगर बिक गए है तो मैं तो वो जेवर तो बिक गई है तो बेकार नहीं हुआ ना, उसके प्रति मैं कुछ बनकर तो आया हूँ। जितना दिया था उससे दुगना ले लेना, जितना भी तुम दिए हो उसके बदले मैं दुगना दे देता हूँ। तो तुरंत माँ, मेरी जीभ जल जाए बेटा, तुमसे जेवर लूंगी, मेरे मुंह से यूं ही निकल गया। मुझे जेवर को, जेवर गेवर कुछ भी नहीं चाहिए बेटा, जेवर नहीं चाहिए बेटा मुझे, मेरा मुंह से यूं ही निकल गया, मेरी जीभ जल जाए। जो होते तो लाख बार पहनती, अगर है तो मैं पहनती थी, अब जेवर नहीं है बेटा, इतना कहती है। अब तक साढ़े पाँच बज चुके थे। अभी मिस्टर श्यामनाथ को खुद भी नहा धोकर तैयार होना चाहिए था। वो कमरे के तरफ चला। श्रीमती कब के अपने कमरे में जा चुकी थी, अब तक उसकी तैयारी हो रही है। शामनाथ जाते हुए एक बार फिर माँ को हिमायत करते गया, फिर एक बार समझाते हुए ये जा रहा है, माँ रोज की तरह गुमसुम बनकर बैठना नहीं है। अगर साहब इधर निकले और कोई बात पूछे तो ठीक तरह से बात का जवाब देना, तो साहब इधर ही आते होंगे, तुम्हारे कोठरी के सामने आते होंगे, तब तुम्हें गुमसुम नहीं बैठना है, बल्कि अगर वो कोई भी प्रश्न पूछे तो उसके लिए उत्तर जवाब देना जरूरी है। तो माँ पहले ही आपको पता है अंग्रेजियों को देखते ही दूर भागती थी, वो भी अमेरिकी है तो इतना डर है, इतना घबराहट है, सुबह से उसका दिल इतना धड़क रहा है, तो तुरंत बेटे के कहती है, मैं ना पढ़ी ना लिखी, बेटा मैं क्या बात करूंगी, मैं तो ना ही पढ़ी हूँ ना ही लिखी हूँ, मैं क्या बात कर सकती हूँ, कह देना मेरी माँ अनपढ़ है, तब कुछ जानती समझती नहीं है, तब वो पूछेंगे ही नहीं। सात बजते बजते माँ का दिल धक धक करने लगा। अगर CHIEF सामने आ गया और उसने कुछ पूछा तो वह क्या जवाब देगी। अंग्रेज को तो दूर से ही देखकर वह घबरा उठती थी, यह तो अमेरिकी है, ना मालूम क्या पूछे, मैं क्या कहूंगी। माँ का जी चाहा कि चुपचाप पिछवाड़े विधवा सहेली के घर चली जाए, मगर बेटे का हुक्म को कैसे टाल सकती थी। चुपचाप कुर्सी पर से टांगे लटकाए वही बैठी रही। तो माँ इतना तो कह गई और बेटा अपने तैयारी के लिए चला गया। इधर माँ सात बजते बजते उसका दिल इतना तेज धड़कने लगा, घबराहट में वो बैठी हुई थी। और जैसे ही माँ अंग्रेजियों को देखकर ही दूर भागती थी, अब अमेरिकी है, उसके सामने वो कैसे बात कर सकती थी। इतना घबराहट में बैठी हुई है। वो यह भी सोच रही है कि मुझे अपने विधवा सहेली के घर में भेज देते तो कितना अच्छा होता, मैं रात भर वहीं रहकर सुबह आ जाती थी। लेकिन बेटे का हुक्म है विधवा सहेली के घर ना जाओ, तो कैसे टाल सकती है। तो माँ बेटे के हुक्म के वास्ते यही घर पर रहना पड़ा है। तो वैसे ही कुर्सी पर टांगे लटकाए हुए बैठी थी।
ये कामयाब पार्टी वह है जिसमें ड्रिंक कामयाब से चल जाए। ड्रिंक का पार्टी है, ड्रिंक्स कामयाबी से चलता रहा। श्यामनाथ की पार्टी सफलता के शिखर चूमने लगी, जिसके वास्ते सुबह से शाम तक जितना काम, जितना परिश्रम लिया चुका था, वो सब सफलता के साथ पूरा हो रहा है। वार्तालाप उसी रो में बहा रहा था जिस रो में गिलास भरे जा रहे थे। तो बातचीत के साथ साथ गिलास भर गिलास ड्रिंक्स भी चलता रहा था। कोई रुकावट ना थी, कोई अड़चन भी ना था। साहब को विस्की पसंद आई थी और मेम साहब को पर्दे पसंद आए थे। तो साहब को विस्की पसंद है तो मेम साहब यानी CHIEF की पत्नी जो है उसके लिए पर्दा पसंद आए थे, सोफा कवर का डिज़ाइन पसंद आया था, कमरे की सजावट पसंद आई थी। तो इससे बढ़कर क्या चाहिए? साहब तो ड्रिंक के दूसरे दौर में ही चुटकुले और कहानी लग गए थे। दफ्तर में जितना रोब रखते थे वहां पर उतने ही दोस्त परवर हो रहे थे। लेकिन साहब तो ऑफिस में अफसर ही थे, लेकिन यहाँ तो दोस्त की तरह बर्ताव करता था। और उनकी स्त्री काला गाउन पहने, गले में सफेद मोतियों का हार पहनी हुई थी और पाउडर की महक होत थी। कमरे में बैठी सभी देशी स्त्रियों की आराधना का केंद्र बिंदु बन चुकी थी। बात पर बात बात पर हंसती थी, बात बात पर सिर हिलाती थी और श्यामनाथ की स्त्री के साथ तो ऐसे बातें करती थी जैसे कि पुरानी दोस्त रही हो। तो श्यामनाथ की पार्टी जो है बहुत ही कामयाब से चल रहा था। ड्रिंक्स पर ड्रिंक्स ले रहे थे, कोई अड़चन ना था। और CHIEF को विस्की पसंद आया था तो मेम साहब को पर्दे पसंद आए थे, सोफा कवर के डिज़ाइन पसंद आया था और कमरे की सजावट पसंद आई थी। और ये मेम साहब इस पार्टी का केंद्र बिंदु बन चुकी थी, यानी बात बात में हंसती थी और सिर हिलाती थी और जैसे कि श्यामनाथ की पत्नी के साथ ऐसे पुरानी दोस्ती हो ऐसे बातें कर रही थी। तो ये शानदार पार्टी का केंद्र बिंदु बनकर मेम साहब सबका आकर्षण बन चुकी थी। और इसी रो में पीते पिलाते साढ़े दस बज गए।
वक्त गुजरता पता ही ना चला। तो साढ़े दस बज चुके हैं, सभी को खाना खाने का समय था। आखिर सब लोग अपने अपने गिलासों में से आखिरी घूंट पीकर खाना खाने के लिए उठे, बैठक की तरफ चले। आगे आगे रास्ता दिखाता हुआ शामनाथ चला, पीछे पीछे मेहमान चले। शामनाथ जैसे ही बरामदे में पहुंचा, ठिठक गए। जो दृश्य उन्होंने देखा उससे उसके टांगे लड़खड़ा गई और क्षण भर में सारा नशा हिरन होने लगा। अब तक जितने घूंट शराब पिए थे वो उसका नशा उतर गया। वहां क्या दृश्य देखा? दृश्य वह था, बरामदे में हैंग कोठरी के बाहर माँ कुर्सी पर जो की त्यों बैठी थी, मगर दोनों पांव कुर्सी की सीट पर रखे हुए सिर धाये से भाये, भाये से धाये झूल रहा था। जो माँ को इतना समको सब कुछ शामनाथ समझा चुका था, फिर भी माँ वही गलती कर चुकी थी। माँ को यह कह चुका था कि कुर्सी पर यानी पाँव नहीं रखे जाए, और कुर्सी पर पाँव रख चुकी है और सोना नहीं चाहिए, और माँ सो रही है। और ऐसा सोने में यानी गहरे नींद में कराटे ले रही है और उनके सिर धाये से भाये, भाये से धाये हिलते जा रही है। तो ऐसा झूल रहा है, मुंह से लगातार गहरे कराटे के आवाज आ रही थी। जब सिर कुछ देर के लिए टेढ़ा होकर एक तरफ को तम जाता तो कराटे और भी गहरे हो उठते। फिर जब झटके से नींद टूटती तो सिर फिर धाये से भाये झूलने लगता। पल्ला कि सिर पर से खिसक आया था और माँ के जड़े हुए बाल आधे घंटे सिर पर अस्त व्यस्त बिखर रहे थे। तो बच्चों, आज के संदर्भ में विषय बनता है शामनाथ टिटक जाने का कारण। शामनाथ पूरा परिश्रम लगा के जिस CHIEF को संतुष्ट करने के लिए जो काम कर चुके थे वो कामयाब तो हुआ था, लेकिन अंत में जो खाना खाने के संदर्भ में जिस माँ से शर्मिंदा होना पड़ता है, लज्जित होना पड़ता है समझता था, तो वैसे ही उसे शर्मिंदा होने का एक घटना घट चुकी है। वो घटना है माँ को जहाँ जिस कोठरी के बाहर बरामदे में यानी उसे बैठने के लिए कहा गया था, कोठरी के बाहर माँ कुर्सी पर बैठ चुकी थी और पाँव कुर्सी पर रखी हुई थी।
गहरे नींद में कराटे ले रही थी, उसके पल्लू जो है सिर से खिसक गया था और माँ के जड़े हुए बाल अस्त व्यस्त हो चुके थे। वो इस गहरे नींद में सिर ऐसे झूलते थे, धाये से भाये और भाये से धाये हो झूलते थे। तो इस तरह हस्त व्यस्त बिखर गए बालों को देखकर श्यामनाथ तुरंत वही खड़ा होकर टिटक गए और उसके पांव लड़खड़ा रहा था ताकि CHIEF के सामने उसे शर्मिंदा ना होना पड़े, लज्जित ना होना पड़े। ऐसे ऐसे डर से वो ऐसे ही खड़ा रहा, ऐसे टिटक गया था जैसे कि उसका सामना नहीं कर पा रहा था। तो आगे के अध्याय में इसे आगे बढ़ाएंगे, यानी माँ क्या नींद से उठकर कैसी उसका सामना करेगी, CHIEF के साथ कैसे व्यवहार कर सकती है, जो माँ को इस शानदार पार्टी का, कामयाब पार्टी का शान बढ़ाती है माँ, वो आगे के अध्ययन में हम लोग देखेंगे बच्चों। तो इसके संदर्भ में, आज के विषय के संदर्भ में हम लोग प्रश्नोत्तर के तरफ बढ़ेंगे तो आपको प्रश्न मिलता है बच्चों। प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न, एक वाक्य या वाक्यांश में उत्तर लिखिए। श्यामनाथ माँ को कौन से रंग के शलवार कमीज पहनने के लिए कहते हैं? उत्तर है बच्चों सफेद। माँ के सब जेवर क्यों बिक गए थे? माँ के सब जेवर पढ़ाई, बेटे के पढ़ाई में बिक गए थे। माँ क्या टाल नहीं सकती थी? माँ बेटे का हुक्म टाल नहीं सकती थी। मेम साहब को क्या पसंद आए थे? मेम साहब को, मेम साहब को पर्दे पसंद आए थे, सोफा कवर का डिजाइन पसंद आया था और इस घर का सजावट, कमरे की सजावट पसंद आई थी। तो बच्चों इसके साथ साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे तो तीन चार वाक्यों में प्रश्न मिलते हैं। पहला प्रश्न, CHIEF की दावत के समय माँ की मनोदशा का वर्णन कीजिए। माँ सुबह से जैसे ही CHIEF की दावत थी तो उसके लिए तैयारियां हो रही थी, उसे देखते ही माँ का दिल धड़कता जा रहा था। माँ धड़कते हुए दिल से ही बेटे के शुभकामनाएं चाहती हुई ये काम, यह सब काम सुबीते से चला जाए ऐसे आशा करती थी। हाँ, जैसे ही सांस बचते बचते माँ का दिल और तेज धड़कने लगा, क्योंकि माँ कभी भी अंग्रेजी को देखकर ही वो डरती थी, कभी भी ऐसा मुलाकात नहीं हुआ था जो आज अमेरिके है उसका मुलाकात करना पड़ता है। बेटे ने समझाया कि माँ तुझे जैसे ही अफसर यानी साहब इधर आ जाए तो उनके साथ आप बातें करना चाहिए। तो बेटा इतना समझा चुका था कि माँ को उनके साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए, इसे सुनकर ही, इसे याद करते कर घबराहट महसूस करती थी और कैसे उसका सामना करना चाहिए, इसी डर में वो घबराहट में बैठी हुई थी। आज के संदर्भ में मनोदशा में हम लोग आगे भी उत्तर लिखना होता है बच्चों। कल के अध्ययन में, अगले अध्ययन में जो भी आगे के विषय के संदर्भ के साथ माँ की मनोदशा भी जुड़ता जाता है, उसे हम लोग आगे देखेंगे। और चौथा प्रश्न है, बरामदे में पहुंचते ही श्यामनाथ क्यों टिटक गए? तो बेटा माँ को समझा जा चुका था कि कैसे बैठना है, कैसे उठना है, तो ये सब समझाने के बावजूद भी माँ कोठरी के बाहर कुर्सी पर बैठी थी, पाँव कुर्सी पर रखी हुई थी और गहरी नींद में वो खराटे ले रही थी। पल्लू जो है सिर से खिसक गया था और बाल जुड़े बाल अस्त व्यस्त हो गए थे। गहरी नींद के कारण वो उनका सिर दाएं से बाएं और बाएं से दाएं हो झूल रहे थे। तो उसे देखते ही श्यामनाथ टिटक जाते हैं। तो टिटक जाने का कारण आज के संदर्भ में हम लोग देख चुके हैं। तो इसके साथ साथ हम लोग किसने किससे कहा प्रश्न में हम लोग देखेंगे तो जब से बीमारी से उठी हूँ नाक से सांस नहीं ले सकती, तो माँ ने श्यामनाथ से कहा सच मुझे गांव के लोग बहुत पसंद है। एक कल की कक्षा में हम लोग अध्ययन करेंगे बच्चों। तो ध्यान रहे बच्चों, जो भी आप लोग वीडियो देखने के बाद जो भी सुने हैं अभ्यास पुस्तिका में रहे प्रश्नों का उत्तर पूर्ण करिए और पढ़ाई जारी रखिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।